नमस्कार, क्या आपका खून, रक्त या फिर ब्लड खराब है? अब ये सवाल सुनते ही सबसे पहला डाउट आएगा कि मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरे शरीर में जो खून है क्या वो खराब हो गया है, पता कैसे चलेगा, राइट? क्या मैं इसके लिए कोई ब्लड रिपोर्ट करा लूँ, कोई ब्लड टेस्ट करा लूँ, एग्जैक्टली पता कैसे चलेगा कि मेरे शरीर में खून खराब है या नहीं? सो, अगर आपको ये जानना है कि आपके शरीर में जो ब्लड है वो ख़राब है कि नहीं, तो आज मैं आपको आयुर्वेद के जो शास्त्र हैं, आयुर्वेद के जो ग्रंथ हैं, उनमें 63 ऐसी बीमारियां लिखी हैं, तिरसठ साठ प्लस तीन बीमारियां ऐसी लिखी हैं जो कि खून की खराबी से होती है। तो वो 63 बीमारियां क्या आपको है कि नहीं वो देखिए, और एक विशेष चीज़ वीडियो के एंड में आप जानेंगे कि अगर वो चीज़ आपको हो रही है तो इसका मतलब आपका खून जरूर खराब हुआ है और उसको आपको ठीक करने की ज़रूरत है। तो वो 63 बीमारियां कौन सी है जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम है dr arun mishra, मैं एक आयुर्वेदिक एमडी डॉक्टर हूं और मुंबई के दादर में प्रैक्टिस करता हूं। और आज का टॉपिक हम बात कर रहे हैं तिरसठ ऐसी बीमारियां जो कि खून की खराबी के कारण होती है, ऐसी आयुर्वेद के शास्त्रों में लिस्ट दी गई है। सो चलिए, बीमारी नंबर वन जो कि खून खराबी के कारण आपको होगी उसका नाम है कुष्ठ। जी हाँ, कुष्ठ मतलब किसी भी टाइप के स्किन डिसऑर्डर्स। कुष्ठ मतलब लोगों को लगता है आप लेप्रेसी की बात कर रहे हो, अछूत बीमारी की बात कर रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है। कुष्ठ मतलब किसी भी टाइप का अगर आपको चर्म रोग हो रहा है, चाहे वो खुजली हो, एक्जिमा हो, सोराइसिस हो, फंगल इन्फेक्शंस होते हो, या अन्य कोई भी स्किन रिलेटेड अगर आपको कुछ भी तकलीफ होने लग गई है, खुजली होती है, लाल लाल फोड़ी फुंसी आती है, पहले रंग अच्छा था अब रंग खराब होने लग गया है, इसका मतलब ये है कि आपके शरीर में जो रक्त धातु है वो खराब हो गई है। हम कई बार रक्त धातु वर्ड यूज़ करेंगे क्योंकि खून या फिर जो ब्लड होता है उसके लिए जो संस्कृत नाम है वो है रक्त। तो रक्त एक धातु है जिसे आयुर्वेद में जीवन कहा गया है, अर्थात ये लाइफ, आपकी जो लाइफ डिपेंड है वो इस धातु के ऊपर डिपेंड है। सो पहली बीमारी खून खराबी पे जो आपको होगी उसका नाम है कुष्ठ। सेकेंड बीमारी का नाम है विसर्प। विसर्प वो शब्द का मतलब होता है जिन लोगों को हर्पिस जैसे इन्फेक्शंस होते हैं, नागिन कई बार आम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं कि आप देखेंगे कि यहाँ पे लाइन सी ऐसी आ जाती है, या आंखों के पास, मुंह के आसपास जो हर्पिस जैसे इन्फेक्शंस होते हैं, या जो बीमारियां बहुत तेज़ी से स्प्रेड होती हैं, फैलती हैं, वो खून की खराबी होने का इंडिकेटर है। बीमारी नंबर तीन, पीड़िका। पीड़िका मतलब अगर आपके शरीर में फोड़ी फुंसियाँ आने लग गई हैं और शरीर में कहीं भी, चाहे वो लाल लाल फोड़ी आती हो, फुंसियाँ होती हो फेस पे, कई लोगों को पूरी बॉडी पे, कई लोगों को सिर के ऊपर फोड़ी फुंसी आने लग जाती है। स्पेशली जब जब अक्टूबर का मौसम आएगा, जब जब शरद ऋतु आएगी, उस टाइम पे अगर ये लक्षण ज़्यादा होते हैं या किसी भी कारण से बार बार फोड़ी फुंसी शरीर में होते ही रहती है, तो इसका मतलब है कि आपका खून खराब हो गया है।
बीमारी नंबर चार, रक्तपित्त। रक्तपित्त शब्द का मतलब होता है कि जिन लोगों को ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स होते हैं, जिन्हें खून निकलने लग गया है, अब वो खून कहीं से भी निकल रहा हो, नाक से, मुंह से, गुदा मार्ग से, कहीं से भी, या इंटरनल ब्लीडिंग जिनको होने लग गई हो, तो अगर आपको शरीर में कहीं से भी ब्लड निकलने की तकलीफ है, खून निकलने की तकलीफ है, तो इसका मतलब है कि आपके शरीर में जो रक्त धातु है वो खराब होना शुरू हो गई है या फिर खराब हो चुकी है। पांचवी बीमारी है अशक्दर। अशक्दर मतलब जिन लोगों को, या स्पेशली जो महिलाएं होती हैं जिनको बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है पीरियड्स के टाइम पे, या पीरियड्स नहीं है तभी भी जिनको बहुत ज़्यादा हैवी फ्लो होता है, या कंटिन्यू उनको जो वेजाइनल एरिया है वहाँ से ब्लड का, खून का, रक्त का स्राव होते रहता है, ये बीमारी भी इंडिकेट करती है कि उन महिलाओं के शरीर में रक्त की खराबी हो गई है, खून की खराबी हो गई है, इसलिए अनकंट्रोल्ड ब्लीडिंग उनको हो रही है। छठी बीमारी है गुदपाक। गुदपाक मतलब जो आपका एनल रीजन है, जो गुदा मार्ग है या जहाँ से पेट साफ होता है, वो जो एरिया है, अगर उस जगह पर बार बार आपको अल्सर्स होने लग गए हैं, जैसे मुंह में कैसे छाले पड़ते हैं, वैसे ही अगर आपको एनल जो रीजन है उस जगह पे बार बार आपको फोड़ी फुंसी हो जाती है या वहाँ पे पस फॉर्मेशन बार बार होने लग जाता है, ये कंडीशन भी बताती है कि खून खराबी के लक्षण आपके शरीर में शुरू हो गए हैं। सातवीं और आठवीं बीमारी है मेढ्रपाक और मुखपाक। मेढ्र मतलब जो जेनाइटल एरिया होता है, जो पुरुषों का लिंग होता है या पुरुषों का जो जननांग होता है, उस जगह पे पेनिस जो वाला जो एरिया है वहाँ पे अगर आपको पीले पीले कलर की वहाँ पे छाले होने लग गए हैं, अल्सर्स होने लग गए हैं वो, या फिर जिन लोगों को मुंह में बार बार छाले होते हैं कि मतलब folic acid, B twelve, Ayurveda में मुलेठी विलेठी ये सब ले लिया बट छाले कंटिन्यू होते जाते होते जाते, या छाले जो हो गए वो जल्दी हील ही नहीं होते, दोनों कंडीशन में, या तो बहुत बार बार छाले होते हैं या छाले हो गए वो ठीक ही नहीं हो रहे हैं कोई भी दवाई या कुछ भी उपाय उपाय करने के बाद भी, तो इसका मतलब है कि खून खराब हो चुका है। नौवीं बीमारी है प्लीहा वृद्धि। प्लीहा वृद्धि शब्द का मतलब होता है कि जिन लोगों का स्प्लीन जो है, स्प्लीन प्लीहा हिंदी में कई बार तिल्ली बोलते हैं, लेफ्ट साइड में अगर आप जहाँ पे आपकी रिब्स खत्म होती है वहाँ पर एक जो नीचे ऑर्गन है उसे स्प्लीन कहा जाता है। इस जगह पर अगर जिन लोगों को खास करके तकलीफ होती है, स्पेशली वात वाले जो पेशेंट होंगे वो हमेशा बोलेंगे कि लेफ्ट साइड में यहाँ पे हमें तकलीफ होती है, तो जिनको बार बार स्प्लीनोमेगाली हो जाता है कि जो उनका स्प्लीन नाम का ऑर्गन है उसका साइज अगर बढ़ जाता है, बड़ा हो जाता है, ये भी खून खराबी में होता है। और दसवीं बीमारी है गुल्म, जिनको पेट में ट्यूमर्स होने लग गए हैं, किसी भी टाइप का अगर पेट में आपको ग्रोथ होने लग गई है और वहाँ पे ट्यूमर गांठें बनने लग गई हैं आपके पेट के आसपास में बहुत सारे, वो कैंसरस हो सकती है, नॉन कैंसरस हो सकती है, बट अगर आपको पेट में गांठें बनना शुरू हो गई है गुल्म बीमारी में, तो इसका मतलब है कि वो भी खून खराबी के कारण हुआ है। ग्यारह या इलेवेंथ नंबर की बीमारी है विद्रधि। विद्रधि मतलब आप में से ऐसे लोग जिनको बार बार एब्सिस होने की तकलीफें हो जाती है, एप्सिस, पस, मवाद जो बोलते हैं, उस तरह की जो बीमारियां हैं वो आपके शरीर में बार बार होता है। बार बार कहीं भी चोट लग गई, कुछ भी हो गया और शरीर में एब्सिस बन जाता है और वो जो पस है, मवाद वाला जो एब्सिस है वो भरता नहीं, जल्दी ठीक नहीं होता है। ये भी लक्षण है आपके शरीर में खून की खराबी के। बारहवीं नंबर की बीमारी का नाम आयुर्वेद के में जो संस्कृत में लिखा है वो है नीलिका। नीलिका मतलब जो ब्लू कलर के, नीले कलर के अगर आपके शरीर में दाग होने लग गए हैं या कोई भी शरीर का अगर जो पार्ट है वो नीला होने लग गया है, तो इन दोनों बीमारियों में या ये दोनों बीमारियां तब होंगी जब शरीर में रक्त धातु खराब होगी। तेरहवें नंबर की बीमारी है कामला। कामला जिसको कि आम बोलचाल की भाषा में हम कई बार पीलिया, काविल, जॉन्डिस ऐसे करके जो शब्द बोलते हैं, तो जिन लोगों को बार बार कामला, पीलिया, जॉन्डिस, काविल इस तरह की बीमारी होती रहती है, जिसमें आपके शरीर का रंग पीले कलर का होने लग जाता है, नाखून आपके पीले हो जाएंगे, पेशाब बहुत ज़्यादा पीले कलर की, मल बहुत ज़्यादा पीला, आंखें जो है वो पीले कलर की होना, तो पीलिया जैसी बीमारी जिन लोगों को रिपीटेड होती रहती है, बार बार जिनको होती रहती है, अब पीलिया बहुत सारी बीमारियों में हो सकता है, बट अगर ये रिपीटेड हो रहा है तो इसका मतलब है कि रक्त की खराबी होने लग गई है। चौदह नंबर की बीमारी है व्यंग या फिर जिसको फ्रिकल्स कहते हैं, तो जो आपके शरीर में बहुत बार दाग होने लग जाते हैं चेहरे के आसपास, शरीर के आसपास, वो भी एक लक्षण है शरीर में, या जो दाग हो गए और जल्दी ठीक नहीं होते हैं रक्त धातु के खराबी के। पंद्रहवीं बीमारी है जिसका नाम है पिपलू। पिपलू एक संस्कृत वर्ड है जिसका जो कि पोर्ट वाइन मार्क्स जो हमको कई बार शरीर पे देखने मिलते हैं, जैसे कि आप इमेज में देख रहे होंगे, तो उस तरह के निशान भी होना शरीर में रक्त धातु दृष्टि के लक्षण है। सोलहवीं बीमारी है तिल कालक, जिनको ब्लैक मोल्स होने लग जाते हैं। हिंदी में हम कई बार बोलते हैं तिल हो गया है, तो कई ऐसे पेशेंट देखने मिलते बोलते हैं कि पहले शरीर ठीक था, अब अचानक से बहुत सारे तिल शरीर पे आने लग गए हैं, या मोल्स, काले कलर के मोल्स आने लग गए हैं, काले कलर के निशान आने लग गए हैं। ये तब होना चालू हो जाएगा जब आपके शरीर में रक्त धातु खराब होनी शुरू हो जाएगी। सत्रहवें नंबर की बीमारी है दद्रु। दद्रु मतलब जिनको रिंग वर्म्स बार बार हो जाते हैं, टीनिया जो इन्फेक्शन से बार बार होते हैं, तो रिंग वर्म जैसी जो बीमारी जिसमें आप देखोगे कि इस तरह के निशान होते हैं, जैसे आप इमेज में देख रहे होगे, और कई बार वहाँ पे बहुत ज़्यादा खुजली या जलन जैसी तकलीफ होती है। सो रिंग वर्म जैसे इन्फेक्शन शरीर में आपको कहीं भी हो रहे हैं, ये तब होगा जब शरीर का रक्त या फिर खून खराब होने लग गया है। अठारहवें नंबर की जो बीमारी है उसका नाम है चर्मदल। चर्मदल मतलब डर्मेटाइटिस जैसी जो बीमारियां होती हैं, स्किन में बहुत सारे डर्मेटाइटिस के आप इन्फेक्शन देख सकते हैं, इमेजेस में आपको ज़्यादा अच्छे से दिख रहा होगा। तो इस तरीके के अगर आपको बार बार डर्मेटाइटिस के जो इन्फेक्शन से शरीर पे होने लग जाते हैं, ये सारे इन्फेक्शन रक्त धातु की खराबी के कारण होते हैं। उन्नीसवीं बीमारी है श्वित्र। श्वित्र मतलब जिसको हम कई बार ल्यूकोडर्मा, विटिलिगो, सफेद दाग इस तरीके की बीमारी बोलते हैं।
तो जिन भी लोगों के शरीर में सफ़ेद दाग की तकलीफ होनी चालू हो गई है कि स्किन पहले बहुत नॉर्मल थी, अब शरीर में कहीं पे सफ़ेद दाग होने लग गया है, किन लोगों, कुछ लोगों को हाफ पार्ट में होता है और कुछ लोगों को पूरे के पूरे शरीर में जो इस तरीके के दाग है विटिलिगो के सफ़ेद दाग के होने लग जाते हैं। ये भी बीमारी रक्त दुष्टि के कारण होगी। और बीसवीं बीमारी है पापमा, जिसको कि हम स्कैबीज इन्फेक्शन बोलते हैं, जो ग्रॉइन के आसपास, जो जननांग के आसपास जहाँ पे आपकी प्राइवेट एरिया और जो आपका पैर का जॉइंट है, सो जननांग ग्रॉइन जिसको हम बोलते हैं, इमेज में आपको दिख रहा होगा, उस जगह पे जिनको बार बार खुजली होता है, बार बार इन्फेक्शन होता है, जो कई बार लोग पैंट में हाथ डाल के, जेब में डाल के वहाँ पर ईचिंग विचिंग करते रहते हैं, तो इस तरीके के इन्फेक्शन भी रक्त दुष्टि के कारण आयुर्वेद में बोले गए हैं। ट्वेंटी फर्स्ट या इक्कीसवें नंबर पे आता है अश्रुमंडल। अश्रुमंडल मतलब लाल कलर के एलिवेटेड पैचेस, रेड कलर के एलिवेटेड पैचेस जो आपको देखने मिलेंगे स्किन के ऊपर, ऐसे लाल लाल आप जो आप चकत्ते देख रहे होंगे उभरे हुए स्किन पे, वो बीमारी रक्त धातु की खराबी के कारण बोली है। 22 नंबर पे बीमारी आती है अक्षी रोग। अक्षी रोग मतलब जो आंखों से रिलेटेड कई बार लोगों को बीमारी होती है, कंजक्टिवाइटिस जैसे जो इन्फेक्शन हो जाते हैं जिसमें आंखें एकदम लाल लाल, आंख आना जिसको आम बोलचाल की भाषा में हम कई बार बोलते हैं कि आंख आ गई है, इस तरीके की बीमारी, बार बार आंखों का इन्फेक्शन हो जाना, वैसी बीमारियां रक्त धातु के खराबी के कारण बहुत बार होती है। ट्वेंटी थर्ड पर है पूति आश्चगंधता। इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, जिसमें कि आपको नाक से जो स्राव होगा उसमें बहुत गंदी स्मेल आएगी, मतलब आपको खुद भी वो स्मेल बर्दाश्त नहीं होगी। तो नाक से ड्रॉप गिरना और नाक में बहुत गंदी स्मेल आना, मतलब आपको ऐसे लगेगा कि यार इतनी ज़्यादा बदबू और भी खुद आपको ही फील होगी। इस टाइप की अगर कोई भी स्मेल लेने में बहुत दुर्गंध फील हो रही है, वैसे लक्षण मिलेंगे खून खराबी में। ट्वेंटी थर्ड बीमारी है उपकुश। उपकुश मतलब जो गम्स आपके जो होते हैं, जो मसूड़े होते हैं, उनमें ब्लीडिंग होना या उनमें सूजन हो जाना। तो ऐसे लोग जो बार बार कंप्लेंट करते हैं कि जो हमारे गम्स हैं वो बार बार गम्स में सूजन आ जाती है, गम्स में बार बार स्वेलिंग आ जाती है, ये बीमारी आपके शरीर में तब देखने मिलेगी जब आपके शरीर में खून खराब हो गया रहेगा। और ट्वेंटी फिफ्थ नंबर की बीमारी है प्रमिलक। प्रमिलक मतलब ड्राउजीनेस, हमेशा एकदम ऐसे लग रहा है ना गिर जाएंगे, चक्कर आ रहा है हमेशा, जिसको ड्राउजीनेस को अभी आप कई बार आप लोग को ऐसे हुआ होगा कि बस कुछ लग नहीं रहा है, ऐसे पूरे डले से हैं, गिर जाएंगे, चक्कर आ रहा है, ऐसी कंप्लेंट जो करते हैं, जो बार बार करते हैं, ठीक है, कई बार आपने पानी वानी कम पिया है, नरिशमेंट कुछ खाया नहीं तब आना ठीक है, बट सब कुछ खा के नरिशमेंट कर, नींद भी सब होने के बाद भी बार बार जिनको चक्कर आने की तकलीफ कंटिन्यू होते रहती है, तो ये लक्षण है खून के खराबी के। 26 नंबर की बीमारी है हेमिचूरिया। हेमिचूरिया मतलब जिनको पेशाब होता है और पेशाब में से जिनको खून निकलने की तकलीफ है, जब आप यूरिन जाते हैं और आपको पेशाब होगा साथ में उसमें ब्लड के कुछ चीज़ें देखने मिलेगी, तो लाल कलर का जिनको पेशाब होता है या खून के अंदर जिनको रक्त निकलता है, ये बीमारी भी रक्त दुष्टि के कारण आयुर्वेद में बोली गई है। सत्ताईस सेवेंथ नंबर की बीमारी है गाउट, जिसको हम वात रक्त बोलते हैं आयुर्वेद में। सो वात रक्त में आप जो आप देखोगे कि गाउटी अर्थराइटिस जैसी जो बीमारियां हैं, जो आपके जॉइंट्स होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा लाल कलर का निशान होने लगना, स्पेशली खून की खराबी के कारण है, तो आपको पेन बहुत ज़्यादा होगा, एक्सट्रीम लेवल का पेन होगा, ठीक। और जब तक वहाँ से ब्लड नहीं निकालेंगे वो पेन नहीं जाएगा, चाहे ठंडा गर्म जो कुछ भी आप दवा ले लेंगे। सो अगर आपको गाउटी अर्थराइटिस या गाउट जैसी बीमारी होने लग गई है तो वो रक्त धातु की खराबी के कारण होता है। 28 नंबर की बीमारी है वैवर्णता। वैवर्णता मतलब आपके शरीर का जो रंग है वो खराब होना चालू हो जाना। अब वो किसी भी कारण से, सपोज कि आप बोलते हैं कि मेरा रंग पहले बहुत अच्छा था, अब जैसे जैसे एज हो रही है रंग खराब होते जा रहा है, या कई सारे कॉस्मेटिक के आइटम्स यूज़ कर लिए, पर जो एक नेचुरल मेरा रंग था, जो एक नेचुरल ग्लो ये सब था, वो पूरा ख़त्म हो गया है। तो अगर आपके चेहरे की जो शाइनिंग या फिर रंग बेकार खराब होने लग गया है, वैवर्णता जिसको हम संस्कृत में बोलते हैं, वो खून की खराबी या रक्त धातु की खराबी के कारण होती है। उनतीसवें नंबर की बीमारी है अग्निमांद्य। अग्निमांद्य मतलब आपको भूख ही नहीं लगती। अब भूख ना लगना बहुत सारी बीमारियों के कारण होता है, बट अगर आपने सारे इलाज करा लिए हैं, अदरक खा लिया, सोंठ खा लिया, अभयारिष्ट विष्ट सब, पंचारिष्ट विष्ट सब आपने ले लिया, चूर्ण ले लिया, जिसने जो उपाय बोला आपने सब कर लिया, फिर भी जो आपकी अग्नि, जो आपका डाइजेशन डाउन हुआ है वो बढ़ ही नहीं रहा है, वो अग्निमांद्य जा ही नहीं रहा है। तो इस टाइप का अगर आपका डाइजेशन पूरा डाउन है, डाइजेस्टिव सिस्टम पूरा खराब है और वो किसी भी इलाज से ठीक नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब है कि वो खून की खराबी के कारण आपके शरीर में हुआ है। थर्टीएथ नंबर या फिर तीसवें नंबर की बीमारी जो आयुर्वेद में बोली गई है खून की खराबी के कारण, उसका नाम है पिपासा। पिपासा मतलब जिनको बार बार मुंह सूखने की तकलीफ होती है, बार बार प्यास लगती है और वो प्यास मिटती नहीं, मतलब कितना ही पानी पी लो, कुछ भी कर्मकांड कर लो, बट वो जो प्यास लगी हुई है वो प्यास बिल्कुल भी नहीं रुकती, बार बार सूखापन फील होते रहता है। ऐसी बीमारी सारे उपाय करने के बाद कि मुनक्का खा लिया और जो भी जूस वूस थे वो सब ले लिया, बट ये ठीक नहीं हो रही है, तो इसका मतलब है कि आपके शरीर में रक्त धातु खराब हो गई है। इकतीसवें नंबर की बीमारी है गुरुगात्रता। गुरुगात्रता मतलब आपके शरीर में ऑल द टाइम आपको हैवीनेस फील होते रहेगा, ऐसा लगेगा कि शरीर पे ना किसी ने कुछ पंद्रह बीस पच्चीस किलो का बोझ डाल कर रखा है और ये बोझ जो है वो शरीर से नहीं उतर रहा। तो शरीर में all the time heaviness feel करना, फिर वो चाहे आप व्यायाम कर रहे हो, एक्टिविटी कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, पर ये जो शरीर का भारीपन है वो बिल्कुल भी नहीं जा रहा। अगर ये कंडीशन है तो इसका मतलब है कि खून की खराबी हो चुकी है। बत्तीसवें नंबर की बीमारी है, उसका नाम है संताप। संताप मतलब जिनको ऑल द टाइम शरीर के अंदर बोलते हैं ना जल रहे हैं हम, अन, अंदर से आ, मुझे आग लगी हुई है, जलन हो रही है। सो संताप, संताप हम कई बार जो बुखार आने के पहले की जो एक कंडीशन होती है जिसमें मन भी चिड़चिड़ा हुआ रहता है, शरीर भी चिड़चिड़ा हुआ रहता है, उससे लगभग हम कंपेयर कर सकते हैं। तो वैसी कंडीशन ऑल द टाइम जो शरीर और मन में चिढ़ बनी हुई है, या शरीर और मन बोलते हैं ना जल रहा है, कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा, जो ऐसी कंप्लेंट करते हैं, वो खून की खराबी के कारण होती है। थर्टी थर्ड या तैंतीसवें नंबर की बीमारी है दौर्बल्य। तो ऑल द टाइम शरीर थका हुआ, बहुत ही ज़्यादा दुर्बलता लगना, शरीर में बिल्कुल भी ताकत फील नहीं होना, ऐसे लगना बस मैं थका ही हुआ हूँ, चाहे दूध, दही, खजूर, पनीर, अचार, चटनी, पापड़ सब खा लिया, उपवास कर लिया, व्यायाम कर लिया, हर चीज़ जो भी सप्लीमेंट, टॉनिक वॉनिक जिसने जो कुछ बोला वो सब आपने ले लिया, बट ये जो शरीर में दुर्बलता फील हो रही है, थकान, कमजोरी फील हो रही, ताकत ही नहीं फील होती, जो ऐसे बोलते हैं ना कि बिल्कुल भी ताकत ही नहीं लगती शरीर में, कुछ काम करने का मन ही नहीं करता, तो ये सारी कंडीशन रक्त की खराबी के कारण आपको होगी। चौंतीसवें नंबर की बीमारी है अरुचि। अरुचि मतलब किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं आना, स्पेशली खाने में बिल्कुल भी मन नहीं करना। मतलब आपने जो हम कई बार आयुर्वेद में बोलते हैं ना कि भाई आप ये ये उपाय कर लो, ये गोली ले लो, ये टैबलेट ले लो, सब कर लिया, तो किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं होना, खाने पीने की कोई भी चीज़ में बिल्कुल भी मन ना लगना, और सारे इलाज कराने के बाद, सारे पंचकर्म कराने के बाद भी अगर आराम नहीं मिल रहा है तो ये है रक्त दुष्टि के कारण होने वाला रोग। पैंतीसवें नंबर की बीमारी है शिरोरुजा। शिरोरुजा मतलब जिनको सिर में भयंकर पेन होते रहता है, बहुत ही खतरनाक लेवल का पेन होता है जो कि गोली टैबलेट खाने से भी कम नहीं होता। कई लोग कपड़े वपड़े से अपने सिर को बांधते हैं, लाइट बंद कर देते हैं, सिर को दीवारों से पीटते रहते हैं। तो इस टाइप का दर्द, ऐसा दर्द कि मतलब जान निकल जाएगी, इतने लेवल का जब सिर दर्द आपको होता है और वो दर्द कोई भी गोली, चूर्ण, टैबलेट कुछ भी लेप वेप से ठीक नहीं हो रहा है, वो सिर दर्द या शिरोरुजा होने के पीछे का कारण है खून की खराबी। 36, 37, 38, 39 ऐसी चार कंडीशन वो पेट से रिलेटेड बताते हैं आयुर्वेद के शास्त्रों में खून की खराबी के कारण। तो क्या है 36 नंबर पे या 36वें नंबर पर अन्नपान दाह। अन्नपान दाह शब्द का मतलब होता है कि कुछ भी आप खा लो उसके बाद जो है वो खाना हजम ना होके जलन पैदा करने का काम कर रहे हैं। आप एंटासिड्स ले ले रहे हो और आप कई सारी जो चीज़ें मिलती है जिसको लेने से जलन कम होती है वो सब आप कर ले रहे हो, बट आप कुछ भी खाओगे तुरंत जलन चालू हो जाएगी और ये वाली जलन वमन करने के बाद भी ठीक नहीं होगी। कफ के कारण होगी, पित्त के कारण होगी तो वमन करने से जलन निकल जाएगी, बट खून की खराबी के कारण अगर कुछ भी खा रहे हो जलन हो रही है तो वो किसी भी चीज़ से ठीक नहीं होगी। इसका मतलब है वो रक्त खराब होके होने वाली जलन है और वो फिर ब्लड वाले ट्रीटमेंट से ही ठीक होगी। 37, 38, 39 में वो तीन टेस्ट बोलते हैं कि अम्ल उद्गार, तिक्त उद्गार, कटु उद्गार। इसका मतलब क्या हुआ? तो खट्टा ढकार आना, खट्टा मतलब जलन जैसा फील होना, खट्टा कड़वा पानी आना, वो तीखा पानी आना, तीखी जलन होना या ढकार जो आना उसमें तीखापन फील होना वो, और कड़वा, और जो कड़वी ढकार आना, कड़वा टेस्ट आना, कड़वा पानी मुंह में आना, तो खट्टा, तीखा, कड़वा, ये तीनों टाइप के जो अगर आप कुछ भी खाते हो और उसके कारण आपको ढकार आती है और वो टाइप की जो चीज़ें हैं आपके शरीर से निकलने लगती है या मुंह में वैसा ही टेस्ट ऑल द टाइम बना रहता है, ये है खून की खराबी के कारण होने वाली बीमारी। चालीसवें नंबर पे आ बीमारी आती है क्लम। क्लम मतलब बिना काम किए थके हुए होना। तो कुछ लोग होते हैं जो दिन भर काम करते हैं, काम करने के बाद उनको थकान हो जाती है, और कुछ लोग होते हैं कि कुछ भी एक्टिविटी नहीं किया, कोई भी काम नहीं किया, बट थक गए। तो ऐसे लोग जो बोलते हैं ना कुछ न किए बिना ही हम थक जाते हैं, ताकत ही फील नहीं होती, सुबह सो के उठते हैं तो और ऐसे लगता है कि बैटरी डाउन है, कुछ भी खजूर वजूर काजू वाजू जो कुछ है सप्लीमेंट खाने के बाद भी बैटरी नहीं फील होती, ये है रक्त धातु के खराबी के कारण होने वाली बीमारी। बीमारी नंबर 41, 41 बीमारी बताने से पहले लगभग कई सारे लोग अभी तक चले गए होंगे छोड़ के कि इतना लंबा वीडियो कौन देखता है, पर आप में से जो भी लोग अभी तक टिके हुए हैं और पूरा जानना चाहते हैं कि भाई और क्या-क्या आयुर्वेद में बोला है खून की खराबी से होने वाली बीमारियों के बारे में, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि इस टाइम तक आप में से कौन-कौन लोग वीडियो देख रहे हैं। तो चलिए 41 नंबर की बीमारी है बहुत ज़्यादा गुस्सा आना, अति क्रोधता जिसको संस्कृत में बोलते हैं। सो आप में से ऐसे लोग जिनको गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, बहुत एक्सट्रीम आता है और बहुत बार बार आता है, मतलब ऐसा है कि बस बैठे हुए हैं बारूद के ढेर पे एक चिंगारी लेके, हल्का सा कोई कुछ बोल दे और फटने को तैयार रहते हैं, मतलब ऐसे लगता है कि क्या करूं, कहीं जाके खुद फट जाऊं या दूसरों को फाड़ दूं। तो जिनका क्रोध अति है, कंट्रोल नहीं होता और बढ़ते ही जा रहा है, एंगर मैनेजमेंट मैनेजमेंट सब कर लिया, मेडिटेशन सब सब करके देख लिया, गोली वोली खा ली, बट कम नहीं हो रहा, इसका मतलब है कि खून की खराबी शरीर में हुई है। 42 नंबर है बुद्धि सम्मोह। बुद्धि सम्मोह मतलब जिनका ब्रेन ठीक से काम नहीं करता, कुछ चीज़ क्लिक नहीं होती, समझ में नहीं आती, जो ऑल द टाइम जिसको हम बोले कि कंफ्यूज स्टेट में रहते हैं, ये करूँ कि ये करूँ, ये सही है कि नहीं है, कुछ करना भी चाहिए नहीं करना चाहिए, ज़िंदगी का मतलब क्या है। सो जिनके ब्रेन में हमेशा ऑल द टाइम कंफ्यूजन रहता है, बुद्धि मोहित है, कुछ क्लिक ही नहीं होता कि एग्जैक्टली होना क्या चाहिए। सो इस तरीके का कंफ्यूजन, चाहे वो लाइफ को लेकर हो, चाहे वो काम को लेकर हो, किसी भी चीज़ों को लेकर जो ऑल द टाइम ट्रीटमेंट करना है, नहीं करना है, कहाँ करना है, कहीं जाना है तो कहीं जाना है तो क्या जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, आ, क्या करें, तो जो कंफ्यूज है इसका मतलब है रक्त धातु उनकी खराब हो चुकी है। 43 शब्द का मतलब है लवण आश्रयता। लवण शब्द का मतलब होता है नमक। कई लोग इसको गलत भी चीज़ में ले लेते हैं, पर जिनके मुंह में हमेशा नमक जैसा टेस्ट बना रहता है, जीभ के ऊपर हमेशा नमक की एक लेयर बनी रहती है, या मुंह का जो टेस्ट है हमेशा नमकीन सा बना हुआ रहता है, चाहे वो खाने में बहुत ही कम मात्रा में नमक खाए, अगर ऐसे इश्यूज हैं तो खून की खराबी हुई है। 44 और 45 नंबर पे आता है अति और अतिस्वेद दुर्गंध। तो आप में से ऐसे लोग जिनको कि बहुत ज़्यादा पसीना होता है, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है, मतलब थोड़ा सा भी बाहर बाहर निकल गए तो पूरे कपड़े भीग जाते हैं, वो बीमारी। और जिनके पसीने से बहुत ज़्यादा दुर्गंध आती है, मतलब इतनी ज़्यादा दुर्गंध कि खुद को तो पता चल ही जाता है, आजू बाजू पड़ोस के सभी लोगों को पता चल जाता है। आपने बहुत बार बस में, ट्रेन में, टैक्सी में, इन सारी चीज़ों में ट्रैवल किया होगा, ऑटो रिक्शा, इन सब में, और आपने देखा होगा कि कोई ऐसा है जिसकी बॉडी से मतलब स्मेल बर्दाश्त ही नहीं हो रही है। तो इतनी ज़्यादा अगर पसीना आना और पसीने में से बहुत एक्सट्रीम दुर्गंध आना, ये भी खून खराबी का एक लक्षण आयुर्वेद में बोला गया है। 46 नंबर का मतलब है मद, मतलब पागलपन, जिनको दिमाग में पहले मैं बोला था कुछ समझ में नहीं आता और दिमागी जो पागलपन के स्टेज में जाने लग गए हैं। सो जो दिमागी रिलेटेड जिनको जो जो तकलीफ है कि कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती, करना क्या है नहीं करना है, और उसके साथ अब धीरे धीरे पागलपन वाले लक्षण, वात का पागलपन होगा तो वात में बहुत एक्टिव हो जाएगा, पित्त का होगा तो बहुत गुस्सैल हो जाएगा, कफ का होगा तो बहुत आलसी हो जाएगा। तो दिमाग की जो इस तरीके की तकलीफ है कि दिमाग की समझ के साथ साथ खराब होने के साथ साथ पागलपन भी होने लग गया है, वो है रक्त धातु की खराबी। फोर्टी सेवेंथ या सैंतालीस नंबर की बीमारी है कंप, अर्थात कंपन। तो जिनको भी ऐसे मुंडी जिनकी ऐसे ऐसे हिलती रहती है या जिनकी बॉडी ऐसे हमेशा शेक होती रहती है, ठीक है, और ये कंपन अगर रक्त की खराबी के कारण हुई है तो और कोई ट्रीटमेंट से नहीं जाएगी जब तक आप रक्त को, खून को ठीक से साफ नहीं करते। तो कंप या बॉडी में कोई भी पार्ट में कंपन होना या पूरे शरीर में कंपन होने लग जाना, ये है खून की खराबी। 48 या 48वें नंबर की बीमारी है स्वर क्षय। स्वर क्षय मतलब जिनका गला अच्छे से आवाज़ नहीं आती है, गले से बोल नहीं पाते, जिनका ऑन द टाइम गला खराब हुआ रहता है, सो वो कुछ ना कुछ मुलेठी, शतावरी ऐसे करके कुछ ना कुछ गले के लिए लवंग, इलायची ऐसे कुछ ना कुछ गोली खाते रहते हैं, दवा लेते रहते हैं। तो जिनका गला बार बार ख़राब होता है, जिनकी आवाज़ ख़राब होनी शुरू हो गई है, वो भी बीमारी आयुर्वेद में खून से रिलेटेड बोली गई है। 49 और 50, 49 में है अति निद्रा और 50 नंबर पे है तमोदर्शन। अति निद्रा मतलब जो ऑल द टाइम बस डले रहते हैं, जिनकी नींद ही पूरी नहीं होती, 18 घंटे 20 घंटे, मतलब उनको सोने दे दिया जाए तो दो दो तीन तीन दिन तक सोते रहते हैं। तो जिनका आलस्य खत्म नहीं होता, नींद ही खत्म नहीं होती, तो अति निद्रता ये भी रक्त धातु की दृष्टि है। और 50वें नंबर की बीमारी है तमोदर्शन। तमोदर्शन मतलब आपको ऐसे लगेगा कि आप कहीं अंधेरे में बस डूबते चले जा रहे हो, डूबते चले जा रहे हो और डूबते ही चले जा रहे हो। सो तमोदर्शन, जो लोग ऐसे बोलते हैं कि हमने आंख बंद किया और हम अंधेरे में कहीं खो जाते हैं, ऐसे लगता है हमारा दिमाग कुछ काम ही नहीं करता, बस हम अंधेरे में डूबते जा रहे हैं, खोते जा रहे हैं। तो इस तरह या बहुत ही ज़्यादा अंधकार दिखना, जिनको चाहे वो नींद में हो या जिनको फ्यूचर जो हम बोलते हैं ना एक विज़न होता है, एक जो चीज़ होती है वो क्लियर नहीं रहता, हमेशा अंधेरे में जिनका ब्रेन रहता है, डिसीजन मेकिंग जिसकी नहीं है, ये सारे लक्षण रक्त दुष्टि के आयुर्वेद में बोले गए हैं। 51 नंबर पे आ जाता है, हाफ सेंचुरी हमारी हो गई है खून की बीमारियों की, और 51 नंबर पे आता है कंडू। कंडू मतलब जिनको खुजली होती है और ऐसी खुजली होती है कि खुजा खुजा के हालत ख़राब हो जाती है। कई बार काथा, कैंची, चक्कू, ब्लेड जो भी मिल जाए, जो भी चीज़ खुरदुरी मिल जाए, बस उससे खुजाते रहो खुजाते रहो। जिनकी खुजली नहीं ख़त्म होती है, वो शरीर में कहीं भी अनकंट्रोल्ड ईचिंग, अनकंट्रोल्ड खुजली, ऐसी तकलीफ होती है, वो रक्त धातु के खराब होती है। 52 नंबर की बीमारी है उदर्द। उदर्द मतलब जिनको आर्टिकेरियल रैशेस आते हैं, आर्टिकेरिया जैसी जो बीमारी हो जाती है कि लाल लाल जो उनको मतलब ऐसे चकत्ते आपने कई बार देखे होंगे, जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, तो इस तरीके के अगर कोट या फिर आर्टिकेरियल रैशेस होने लग गए या बार बार आर्टिकेरिया जैसी बीमारी होती है, इसका मतलब है रक्त धातु की खराबी। 53 मशक। मशक मतलब जो वॉट्स शरीर पे हो जाते हैं, जैसे ह्यूमन पेपिलोमा वायरस एचपीवी, उसके कारण हो सकता है, जिनको वॉट्स होने लग जाते हैं वो बीमारी। 54 पे है न्यंच। न्यंच मतलब जिनको ब्लू और ब्लैक कलर के जो निशान शरीर में होने लग जाते हैं, मिक्स कॉम्बिनेशन होगा, रक्त के अंदर जब पित्त खराब होगा तब ऐसा होगा, तो न्यंच जैसी बीमारी होना ये भी रक्त धातु की खराबी के कारण बोला है। 55 पे है इंद्रलुप्त। इंद्रलुप्त मतलब आपको जो पैची हेयर लॉस होता है, पूरे सिर में बाल है बट एक जगह से पैच, वहां से बाल जाने लग जाता है। सो पैची एलोपेशिया जिसको बोलते हैं कि एक कोई पैच होगा, कोई एक जगह होगी, उस जगह पे से अगर बाल जाने लग गया है, ये भी रक्त धातु के कारण होगा, खराब होने के कारण। 56 नंबर पे आता है अर्बुद। अर्बुद मतलब आपके शरीर में किसी भी प्रकार के ट्यूमर्स बनने लग गए हैं, वो कैंसरस हो, नॉन कैंसरस हो, किसी भी प्रकार की बड़ी बड़ी ट्यूमर फॉर्मेशन होने लग गए, चाहे वो ब्रेन में हो, लीवर में हो, ब्रेस्ट के अंदर हो या कहीं भी, मतलब आपको ऐसे ट्यूमर्स का फॉर्मेशन होने लग गया है, अर्बुद का फॉर्मेशन होने लग गया है, वो दोनों जैसे मैंने बोला कैंसरस नॉन कैंसरस, उन दोनों में जो कॉमन खराब एलिमेंट होगा वो होगा आपकी रक्त धातु। फिफ्टी सेवेंथ में आता है अंगमर्द। अंगमर्द जो ऐसे मतलब ऑल द टाइम जिनको शरीर के अंदर दर्द होते रहता है, किसी ने डंडे से मारा है शरीर को, इस तरीके का जो दर्द होते रहता है ऑल द टाइम, जिनको शरीर में पेन तकलीफ होती रहती है, ये भी रक्त धातु के कारण है। 58 नंबर की बीमारी का नाम है उपजीविका, जिनको मुंह में बहुत ज़्यादा पानी आता है और जीभ जो है उसमें खुजली बार बार होने की तकलीफ होती है वो। 59 है रक्त त्वक। रक्त त्वक अर्थात जो स्किन एकदम पूरे लाल कलर की होते लग जाना, एकदम लाल भड़क जैसे खून होता है उस तरीके का आपके स्किन का कलर होने लग जाना। 60 नंबर पे आता है रक्त नेत्रता, आंखें एकदम लाल भड़क, खूनी आंखें जिसको बोलते हैं कि आंखें एकदम खून के जैसे पूरी लाल लाल हो गई है वो। 61 रक्त मूत्रता, जिनको कि पेशाब में पूरा खून ही खून या पेशाब से केवल खून ही निकलता है, इस तरीके की बीमारी। 62 नंबर पे आता है भ्रम। भ्रम मतलब जिनको बहुत ज़्यादा चक्कर आता है, सिर हमेशा घूमते रहते हैं और जिया घबराए, इस टाइप की तकलीफें होती रहती हैं। और सिक्सटी थर्ड पे आता है अर्श, जिसको हम पाइल्स बोलते हैं। तो किसी भी टाइप का, चाहे वो खूनी बवासीर या खूनी पाइल्स हो, सूखा पाइल्स हो, ऐसी कोई भी बीमारी है तो वो रक्त धातु के कारण होगी। तो इतनी बड़ी लंबी लिस्ट आयुर्वेद में खून की खराबी के कारण होने वाली चीज बोली है। अब ठीक है, चलो पता चल गया ये ये बीमारी है, बट ये खून के ही खराब होने के कारण हुई है, ये कैसे हमें पता चलेगा? तो उसके लिए आयुर्वेद में एकदम स्पेशल विशेष लाइन लिखी है। उनका ऐसा बोलना है, आयुर्वेद के जो भी ग्रंथकार है, जो भी शास्त्रकार है, उनका ऐसे बोलना है कि जो बीमारी न ठंडी से ठीक हो न गर्मी से ठीक हो, मतलब गर्म दवाइयाँ खा ली, ठंडी दवाइयाँ खा ली, कोई आराम नहीं, गर्म सेक कर लिया, ठंडा सेक कर लिया, गर्म गर्म मौसम में रह के घूम के आए कहीं पे, कि सपोज आप कहीं पे रेगिस्तान वाली जगह पे चले गए, ठंडी जगह पे, बर्फ़ वाली जगह पे चले गए, कुछ भी कर लिया, आराम नहीं मिल रहा, ठीक, गरम ठंडा ये सब करके लिए, रूखा, किसी ने बोला रूखा खाओ तो रूखा खाया, किसी ने बोला घी खाओ तो घी खाया, किसी ने बोला उपवास करो तो उपवास किया, मतलब सारे जो भी कर्म कांड जिसने भी बोले वो आपने सब किया और आपको आराम कुछ भी नहीं मिल रहा, तो इसका मतलब है कि आपके शरीर में खून खराब है। तो खून खराब होने वाली बीमारियों की विशेषता ये होगी कि कोई भी टाइप के ट्रीटमेंट से उन पेशेंट्स को आराम नहीं मिलेगा, चाहे वो कुछ भी कर ले। तो ऐसे में आपको खून को शुद्ध करना ही एकमात्र चिकित्सा बचती है। तो इसमें तीन ट्रीटमेंट आयुर्वेद में बोलते हैं जो आप कर सकते हैं, वो तीनों है। नंबर वन, लंघन, उपवास करना। अभी आप बोलेंगे कि थोड़ी देर पहले तो बोला उपवास से कुछ नहीं होता, थोड़ी सी बीमारी है तो उपवास करने से 24 घंटे में केवल एक बार खाने से या 24 घंटे में केवल दो बार खाने से, वो भी जब तक खुल के भूख नहीं लगती, वो करेंगे तो आपको अच्छा खासा आराम मिल जाएगा। स्टेज नंबर टू, अगर उपवास से भी आराम नहीं मिल रहा तो विरेचन। विरेचन मतलब जो पंचकर्म में जो पाँच से सात दिन आपको घी पिलाते हैं, फिर दो दिन मालिश करते हैं, और जो आपको लूज मोशंस कराए जाते हैं पंद्रह बार, दस बार, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, तीस बार, वो कराना। सो स्टेज वन उपवास से रक्त की धातु में आराम मिल जाएगा। स्टेज टू में विरेचन से आराम मिल जाएगा। और स्टेज थ्री की आपने विरेचन करा लिया, पंचकर्म भी करा लिया, वमन वमन जो कुछ बोला, फिर भी आराम नहीं मिल रहा, अब क्या करें? तो उसमें फिर वो एकमात्र चीज बोलते हैं कि आप रक्त मोक्षण करो, अर्थात आपके शरीर से अशुद्ध रक्त निकाल दो। वो चार तरीके से निकाले जा सकते हैं। या तो आप कपिंग थेरेपी करा सकते हैं, आपके नज़दीक में जो भी आयुर्वेदिक सेंटर होगा या जहाँ पे भी कपिंग होती होगी उस टाइप का। अगर आपको लोकल बीमारी है, सपोज कि केवल इसी जगह पे दर्द है तो कपिंग बहुत अच्छी काम करेगी, केवल फेस पे ही तकलीफ है, केवल बाल के एक पैचेस में, तो कपिंग बहुत अच्छा है। बट अगर आपको ज़्यादा बड़ी बीमारी है, ज़्यादा सपोज पूरे हाथ में बीमारी है, पूरे पैर में है, तब आपके लिए लीच थेरेपी जैसी जो चिकित्सा है, जिसको आयुर्वेद में हम जलौका चरण बोलते हैं, वो बहुत अच्छे फ़ायदेमंद रहेगी, वो आप करा सकते हैं।
और अगर आपने थोड़ा बहुत ब्लड निकाला, लीच वीच लगाई, फिर भी आराम नहीं मिल रहा, तो लास्ट में बोलते हैं शिरावेध करना, अर्थात जो आपको जैसे ब्लड डोनेशन के टाइम पे आप देखो सुई लगा के ब्लड निकालते हैं, उस तरीके का ब्लड निकालना। हमने हमारे क्लिनिक में कई पेशेंट को हम इस तरीके का रक्तमोक्षण करते हैं और कई बार एकदम काला डांबर की तरह का ब्लैक कलर का भी उनको ब्लड निकलता है। अलग अलग टाइप, कई लोगों को ब्लड निकलने के साथ बहुत सारे बबल्स वहाँ से निकलते हैं, तो ऐसे अलग अलग टाइप की चीज़ें देखी जाती हैं। तो ये तो था टोटल खून की खराबी के कारण होने वाली बीमारियां और उसके बारे में क्या ट्रीटमेंट आयुर्वेद में बोला है, और खून की खराबी में क्या औषधियाँ या डाइट वाइट लेनी चाहिए, उस पर मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पे mishraveda इस चैनल पे वीडियो डाला है, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, उसमें सारी और डिटेल्स दी हैं। तो ऐसा और कौन सी बीमारी या कोई कौन सी डिटेल वीडियोस आप देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।